गुड मॉर्निंग क्लास, आज हम लोग अपने हिंदी पार्ट मला आकरती से अगला चैप्टर पढ़ेंगे हमारा अगला चैप्टर है टिंगू की क्या गत्ते थे इसमें एक बच्चे की कहानी बताई गई है कि वह बच्चा किस प्रकार इर्दोस होते हुए भी हमेशा टांट खाता रहता है टिंगू ने एक रात निश्चय किया कि वह कल से वह बहुत अच्छा लड़का हो जाएगा हमेशा अच्छे काम करेगा और दूसरों का भलाई करेगा दूसरे दिन सुबह वह जल्दी उठा उसने सोचा अभी से दूसरों का भला करना शुरू कर देना चाहिए उसने देखा कि बड़े भईया अभी तक सो रहे हैं देर तक सोना अच्छी बात नहीं है फिर सोचा सबसे पहले मैं भाईया का भला करूँगा उनमें चल्दी उठने की आदर टालूँगा उसने भाईया की रजाई खीच कर कहा भाईया उठो देर तक सोना खराब बात है भाई ने उम आ की और रजाई खीच कर करवट बदल कर फिर सो गए टिंगू को तो भाईया का भला करना ही था वह ठंडा पानी ले आया और उनके मुँपर डाल दिया भाईया चिला कर उठ बैटे उन्होंनों टिंगू को दो चाटे जमा दिये अब रोना भी जरूरी था टिंगू थोड़ी देर रोता रहा वह काता रहा हम तो भला कर रहे थे उल्टे हमें मार पड़ गए टिंगू थोड़ी देर टेटू करके चुप हो गया उसने सोचा मुझे निरास नहीं होना चाहिए अच्छे काम करने में बाधा आती ही है वह बड़ी देर सोचता रहा कि आप किसका भला करना चाहिए उसने उसे पिताजी की सिग्रेट की डिविया दिखी उसने मन में कहा बस आप पिताजी का भला करूंगा सिग्रेट पिना खराब बात है पिता जी को सिग्रेट नहीं पिने दूंगा उसने सिग्रेट का पैकेट उठाया और नाली में फेक दिया थोड़ी दिर बाद पिता जी ने हला मचाया मेरा सिग्रेट का पैकेट कहा गया बड़ी दिर बार टिंगु ने कहा मैंने नाली में फेक दिया पिता जी को गुष्चा आया वह चिलाये क्यों फेक दिया टिंगु ने कहा बाबु जी सिग्रेट पिना खराब बात है पिता जी को और गुष्चा आया उन्होंने टिंगु को एक चाटा जड़कर का उनलु कहीं का मेरा चाचा बनकर मुझे सुधारता है टिंगु एक कोने में जाकर भी रोने लगा दो आदमियों का भला करने में तीन चाटे पड़ गए उसने सोचा अब क्या करूँ इतने में बुड़े बाबा ने पुकारा टिंगु इधर आना टिंगु ने कहा हम नहीं आते क्यों बाबा ने पुछा टिंगु ने कहा पुस्तक में लिखा है कि अच्छे लड़के बुरे आदमी की संगती नहीं करते हम अच्छे लड़के हैं, आप बुरे आदमी हैं, टिंगू की मा ने सुना तो उन्होंने डाटा, क्यों रे, बाबा से इस तरह बोलते हैं, उसने कहा, बाबा बुरे आदमी हैं, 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 हजार बार हैं, उन्होंने कल पिताजी से छिपकर तुमसे लड़ू मांग कर नहीं बात सही थी, डॉक्टर ने बाबा को ऐसी चीजें, खाने की मराही की थी, टिंगू की मा गबरा उठी, पिताजी ने बातें सुनली थी, उन्होंने बाबा और मा को डाटा, टिंगू ने सोचा, यह अभी अजीब बात है, मैंने अच्छा लड़का बनने की कोशिस की, तो खड़ा हो गया, आखे बंद कर ली, वह हाथ जोड़कर प्रातना करने लगा, हे भगवान, दया निदान, तुम सब पर कृपा करते हो, सबकी इच्छा पूरी करते हो, सड़क पर वकिल साहब के हाथे में अमरूत का पेड़ है, अमरूत पक गया है, उन्हें देखकर मेरी जार टपकती है, कमीज खराब हो जाती है, पर सड़क से उन तक मेरा हाथ नहीं पहुंचता है, हे भगवान, तु उनकी एक डाल को सड़क की तरफ इतना जुका दे कि मैं अमरूत तोड़ सको, टिंगू के बड़े भाई, यह सब सुन रहे थे, उन्होंने पीछे से आकर ट चोरी की सामें सहायता करने की प्रार्तना करता है, टिंगू ने कहा, तो क्या हुआ, हमारी पुस्तक में कहानी है, यह लड़के के लोटे से दूद गिर गया, उसने भगवान से प्रार्तना की, उन्होंने उसका लोटा भर दिया, वह तो बच्चों के लिए ऐसा करते ही रह यह सुनकर बड़े भईया कुभासे, उन्होंने टिंगू के कान जोड से खीचा, अब टिंगू बड़ा परिशान हुआ, वहार अच्छा काम करने पर चाटा पड़ जाता है, यह कान खीचा जाता है, उसने सोचा, कुछ भी हो, मैं अच्छे काम करूंगा, और अच्छा ल तुप पागल हो गया है क्या, तिंगू ने का, मैंने एक लब्बे की कहानी पड़ी है, गुरू दोड़ाचारे ने उसे सिक्छा देने से इंकार कर दिया था, तब उसने गुरू की मुर्ती बना कर उसके सामने तीर चलाने का अब्यास किया, और सब से आगे बढ़ गया, म सबने मिलकर उसे डाटा और स्कूल बेजा, तिंगू बसता लटकाय रोता रोता इस्कूल पहुंचा, उसने आशू पोच लिये, तय किया कि चाहे जो हो जाए अच्छे काम जलूर करूंगा, उसने पुस्तक में पढ़ा था कि जब गुरू जी दिखें, उन्हें आदर से प्रणाम करना चाहिए, उसने अपने सिक्छक के सामने जाकर कहा प्रणाम गुरुजी, वह बरामदे में आते दीखें तो फिर उसने कहा प्रणाम गुरुजी, छुट्टी वेवा मैदान में दीखें तो फिर उसने कहा प्रणाम गुरुजी, उसने दस बारा बार प्रणा बुरा लगा, उसका मन हुआ कि एके को पीटे, फिर उसने सोचा कि क्रोध करना अच्छी बार नहीं है, इसलिए उसने लड़कों से कहा, मैं अच्छा लड़का हूं, इसलिए क्रोध नहीं करता, मुझे गुस्सा आ जाएगा, तो तुम सब के मुध तोड़ दूगा, अभी स लड़कों माव कर रहा हूं, इस पर लड़के और जोड से हस दिये, सिक्छक ने उससे कहा, बहुत बखबख कर रहे हूं, जाओ कच्छा से बाहर निकल जाओ, टिंगू बसता लेकर बाहर आ गया, वह थोड़ी देर तक मैदान में गुमतारा फिर घर आ दिया, साम को उसने जल्दी भोजन किया और तुरण सोने लगा, उसकी मा ने का टिंगू तू तो कल साम से ही सोने लगा, पढ़ेगा नहीं, टिंगू ने लेटे लेटे का, अच्छे लड़के रात को ज्यादा नहीं जागते, वह जल्दी सो जाते हैं, मा उसके पास आई उने टिंगू का कान मेठा, उसे उठाते हैं, बड़ी बात बनाता है, पढ़ने से जी चुराता है, चल बैठने पढ़, बैठ, चल पढ़ने बैठ, तिंगू जरा दे लोया, फिर पढ़ने लगा, वह सोचता रहा, मैंने आज दिन बर अच्छे काम करने की कोशिस की, प्रसंसा की बजाए से भी निकाला गया, पर मेरी क्या गलती है, तिंगू को कोई गलती समझ में नहीं आई, इस कहानी को पढ़ने वाले बताए कि तिंगू की क्या गलती थी, इसके लेखा कौन है, हर शंकर परसाई, तो ये कहानी आप लोग को कैसी लगी, किसी बच्चे की मनोदसा के बारे मे इस कहानी बताया गया है, जो कि आपकी भी मनोदसा हो सकती है, आप भी कोई ऐसा काम करने जाते हो, जो उल्टा पढ़ जाता है, तो अगर आप अच्छा काम करने जाते हो, और उल्टा पढ़ जाता है, आप लोग को डाट खाने पढ़ती है, फिर भी हमें अच्छे ही काम क करने चाहिए अच्छे करने चाहिए हमें चाहें कोई कुछ भी कहें तो आगे बढ़ते हम एक्सरसाइज की तरफ मारा एक्सरसाइज सब्दर्थ है संगती का अर्थ होता है साथ प्रोध का अर्थ होता है कुछ सा जी चुराना करता है कारे से बचना प्रारतना का अर्थ होता लाट टपकना करता है लालच करना चीक है अगला एक्सरसाइज है सही उत्तर पर सही का चिन लगा और गुरु जी ने टिंगु को इसलिए दंडित किया क्योंकि वह सरारत कर रहा था उन्हें चिड़ा रहा था वह बार-बार प्रणाम कर रहा था खुश नहीं कर रहा था तो तीसरा उप्शन सही है वह बार-बार प्रणाम कर रहा हो था खुश है टिंगु को डांट और थपड इसलिए खाने पड़े क्योंकि वह कलमन था शरारती था उसका भलाई करने का तरीका सही नहीं था ये सभी तो तीसरा उप्शन सही है उसका भलाई करने का तरीका सही न या कोई बात नहीं है तो तीश्रावन सही खराब बात हैह दो, यह घर साइज हमनों का म........ सही या गलत रिखो के टिंगू को प्रसंसा के बजायत तमाचे वगुशे पड़ेते सही द्रति के हाँ कि अम का प्रतिه तब्र को दो है चाहतRed तब्रति ने अद्ध है आपको उसने क्या किया था। पानी ले जाके उनके उपर गिरा दिया था। शिग्रेट मिना स्वास्ति के लिए हानिकारक है । इसकृरण टिंगु ने पैकेट फेक दिया था। सही है। बाबा जी ने वीमारी होने के कारण लड़ू छिपकर खाया था। सही है, ये आप लोग अपनी बुख में भर लेंगे, आगे बढ़ते हैं, आगे का एक्सरसाइज है मारा, किसने किस से कहा, ठीक है, उल्लू कही का, मेरा चाचा बनकर मुझे सुधारता है, किसने कहा, पापा ने टिंगु से, टिंगु इधर आना, बाबा ने टिंगु से, क्यों ने भवान से चोरी में सहायता करने की प्रात्ना करता है, भाईया ने टिंगु से, ठीक है, ये भी हो गए आपका, अब क्या होता अगर, इसे आपनों को करना है अपने से, ये हुमर के आपनों का, टिंगु ने भवाया के मुपर ठंडा पानी न डाला होता, तो क्या होता, वो नहीं जगते और न उसे मार पड़ते, टिंगु ने बार बार गुरुजी प्रणाम न का होता, तो क्या होता, गुरुजी उसे न मारते और न उसे दंडित करते, ठीक है, अब है रिक्ता स्था के बुर्दी करो जा बेंच पर खड़ाओ जाओ कक्षा से बाहर निकल जाओ वह भगवान के चित्र के सामने खड़ा हो गया डॉक्टर ने बाबा को ऐसी चीजे खाने की मनाई की थी ठीक है अगला है सही जोडे बनाओ सिग्रेट का पैकेट एक लब्य कहानी गुरुजी प् आंसर आप लोगो पेडियो के मादयां से जाएगा अप लों इतना तो अपने वीडियो से त्यार कर लेंगे और आप लोग का यह होमवर का है, निमलिकी सब्दों के समानार्थक सद लिखो समानार्थक सब्द मतलब इसका word meaning रात का रात्री प्रार्टना का बिल्ति भलाई का सिक्षका पार्ट में आये मुहावरों के अर्थलिको लाल टपकाना, कान खीजना, जीचुराना, कान मेटना, बस इसका अर्थ लिखना है, ठीक है, तो यह हो गया आपका होमर, और यह आपका exercise आपने भर लिया है, आप लोग भी अपने बुक में भर लेंगे, और भर के उसे अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, तो अब हम चलते ह है, अब हमारा आज का क्लास यहीं समाथ होता है, आप लोग इसे अच्छे से पढ़ लिजिएगा, exercise भर लिजिएगा बुक में, और जो question answer PDF से जाएगा, उसे अपनी notebook copy में लिख लिजिएगा, अब हम अगले वीडियो मिलेंगे आप से, अगले क्लास में, तब तक, बाए! अब हों लिए में आप लगश लिएगा, आपान होगिए होते हैं